तो हेलो व्हाट्सअप, कैसे हैं आप सब? स्वागत है आप सबका इस प्यारी सी वीडियो में जहां मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा अपनी ही एक स्टूडेंट की सर्टिफाइड कॉपी जिनके आए मई 23 में 85 मार्क्स। यस सर, इतने में तो दो बच्चे पास हो जाए। मैंने कहा वेरी गुड, सही बोला आपने। तो 85 marks she scored and trust me she is been so wonderful. मैंने इनको कहा सर्टिफाइड कॉपी मंगाओ, इन्होंने मंगा ली। मैंने कहा मेरे साथ शेयर करो, इन्होंने शेयर कर दी। एंड मैं क्या बताऊं, इन्होंने इतनी मेहनत की थी ना, मतलब हर क्लास टेस्ट दिया, हर क्लास टेस्ट में ऑलमोस्ट फुल में से फुल मार्क्स आते थे, कभी 30 में से 30, 30 में से 29। और मुझे एज अ टीचर पूरा विश्वास था कि भाई she will do wonderfully in the exams and that's what she did. तो पूरा का पूरा क्रेडिट जो है वो इनके हार्डवर्क को जाता है। और इस वीडियो से बस आपके पास एक ही काम होना चाहिए, आप एक कॉपी और एक पेन लेके बैठ जाओ और जितने भी मैं की टेक अवेज बताऊं वो आप लिखते जाओ। ये आपके पास, आप मान लो अभी भी 40-50 दिन बचे हैं, ये आपके लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा अपनी, आप कह सकते हो मार्क्स को पेपर में बढ़ाने के लिए, ठीक है। तो 85 she scored and 85 में से आप देख सकते हो 57 तो डिस्क्रिप्टिव में ही आए और अराउंड 28 मार्क्स उन्होंने एमसीक्यू में स्कोर करे, ठीक है सर। अब ये जो 57 मार्क्स है इसको आप प्रैक्टिकली देखो तो 70 में से 57 यानी 80% बन जाता है। तो जो डिस्क्रिप्टिव होता है जिसमें अराउंड सबके 40 टू 50% मार्क्स आते हैं, how she manage to score 80%, इनके कैसे ज्यादा नंबर आए वो हम यहाँ पे देख के चलते हैं। तो फटाफट आ जाओ मेरे साथ, पहले क्वेश्चन से स्टार्ट करते हैं। पहले इन्होंने दो पेज खाली छोड़े, फिर इन्होंने स्टार्ट किया सर क्वेश्चन नंबर 2A के साथ। तो देख सकते हो प्रॉपर इन्होंने लिखा क्वेश्चन। क्वेश्चन अगर आप पूरा ना भी लिखो तो सिर्फ क्यू लिख के 2A करके मैं ऐसे लिखता था, आप ऐसा भी लिख सकते हो, ठीक है। पूरा क्वेश्चन वर्ड लिखने की जरूरत नहीं, सेव your time, ठीक है। अब ये जो आता है एस ए 530, तो अगर आप देखो क्वेश्चन के साथ साथ इन्होंने सबसे पहली चीज क्या करी है, हम यहाँ पे चीजें सीखने के लिए नहीं बैठे, प्रेजेंटेशन के लिए बैठे, तो उसी नजरिए से देखते रह जाना। अब यहाँ पे आप सबसे पहली चीज बताओ, आपका पहला की टेक अवे क्या है? सर पहला की टेक अवे है, अगर स्टैंडर्ड ऑन ऑडिटिंग का क्वेश्चन है तो ऐसे लिख दो, इससे एग्जामिनर इंप्रेस हो जाता है। एंड ट्रस्ट मी, सारे के सारे स्टैंडर्ड जब हम क्लास में याद कर रहे हैं तो प्लीज हम वहां पे जाके कामचोरी क्यों करें, वहां पे भी एग्जामिनर को दिखाते हैं ना, तेरा भाई, तेरा भाई जोगिंदर एकदम बढ़िया तरीके से स्टैंडर्ड याद करके आया, तो लिखो। ये एसेज आपने वहां पे लिख के आने हैं। This makes you a ultra professional. Examiner के माइंड में आपने ऑलरेडी एक अपनी अच्छी छवि क्रिएट कर दी, ठीक है। तो ऐसे 530 audit सैंपलिंग आपने करा। सर ऐसे 530 हमको कैसे याद आएगा कि audit सैंपलिंग था? बताया था ना, 54 नंबर में मैं रहता था, 53 में एक आंटी थी जो कुछ खाना वाना खुद नहीं बनाती थी, खुद कुछ खरीद के नहीं लाती थी, जो फ्री में सैंपल मिल रहे होते थे वो बटोर रही होती थी। हाँ 53 वाली आंटी, तो ये 53 वाली आंटी बस आपने ध्यान रख के चलनी थी, और क्या। अब आप इसके साथ एक और चीज देखो, सेकेंड की टेक अवे लर्निंग, एक तो ये मैं हिंट दे रहा हूं, एक ये, एक ये और एक ये। सर ये क्या है? इन्होंने जितने भी कीवर्ड्स थे उनको अंडरलाइन कर दिया कि conclusion based on sample will be different, From the conclusion if entire population was subjected to the same audit procedure. तो अगर मैं सिर्फ कीवर्ड्स भी पढ़ लूं तो मुझे इनका समझ आ जाएगा कि इनको पूरी की पूरी डेफिनेशन आती है। अब इन्होंने कहा दो तरह के कंक्लूजन हो सकते हैं, अगर आप टेस्ट ऑफ कंट्रोल करो तो आपको लगता है कंट्रोल्स इफेक्टिव है जबकि नहीं है, टेस्ट ऑफ डिटेल करो तो आपको लगता है मटेरियल मिसस्टेटमेंट एग्जिस्ट नहीं करती जबकि करती है। तो क्या ये मेरी audit की एफिशिएंसी को अफेक्ट करता है या effectiveness? Sir it will affect the audit effectiveness, lead to an inappropriate opinion, also this is a case of over reliance on internal control. यानी जितने कीवर्ड्स नोट्स में थे सारे के सारे वो लिख के आई और उनको अंडरलाइन भी साथ साथ कर दिया। तो मेरी भी आपसे ये रिक्वेस्ट रहेगी जब भी आप आंसर लिखो तो साथ साथ कीवर्ड्स को अंडरलाइन करते हुए चलना। अब इसके साथ साथ इन्होंने यहाँ पे फिर से दूसरा वाला जो सैंपलिंग रिस्क होती है वो लिखी और नॉन सैंपलिंग रिस्क लिखने डेफिनेशन देने के साथ साथ उसके एक दो एग्जाम्पल्स भी दे दिए। क्या ये बात सही है? हाँ सर। तो यहां इनका क्वेश्चन नंबर टू ए था और टू ए में आप देख सकते हो सर कितने नंबर मिले। जो टू ए था, आओ जी आओ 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 आओ, टू ए था आपका चार नंबर का, ठीक है। देखते हैं टू ए में इनको कितने मिले। हमको आना पे, पेज नंबर छह पे वापस। यूं ही चला चल रहा ही, just give me a second. हाँ भाई, तो यहाँ पे आ जाओ, पीडीएफ डाउनलोड करते हुए मेरे को लगा गड़बड़ हो गई थी तो आगे के पेज दिख ही नहीं रहे थे, अब यहाँ पे दिख रहे हैं। तो टू ए में आप देख सकते हो चार में से चार नंबर मिले। तो क्या हमको फुल में से फुल मिल सकते हैं? Yes, provided you are doing a good presentation, आप काम चोरी नहीं कर रहे, सारी चीजें एकदम सतर्कता से बढ़िया तरीके से लिख के आ रहे हो। समझ गए? समझ गए सर। तो हम थे पेज नंबर सात पे, यहाँ पे हमारा सात के साथ सात उड़ता है, तो टू ए में आ गए हमारे फोर में से फोर। अच्छा यहाँ पे भी नंबर लिखे हुए तो हमको बार बार पीछे जाने की जरूरत नहीं है। अब आ जाओ सर टू बी। अब टू बी का क्वेश्चन एक बार देखते हैं। You are appointed as the auditor of Gamma Limited. Your audit assistant wants to understand the meaning of audit risk. उसको audit risk बताओ, प्लस ये भी बताओ audit risk क्या नहीं होता। ये भी चार नंबर का question, again it was from the notes. तो अब देखो क्या है, पहले टू बी के केस में आप एक चीज एक और देखना, टू ए के बाद टू बी किया, क्या ये थ्री बी कर सकती थी? जो बदमाश बच्चे होते हैं ना वो इस तरह की हरकतें करते हैं, बट मैं हमेशा आपको कहता हूं एक क्वेश्चन के जितने भी पार्ट्स हैं उनको एक साथ करो। तो इसने भी टू बी किया और आप देख सकते हो यहां पे इसके पास पूरा पेज खाली पड़ा था, बट क्या इसने यहां पे कुछ लिखा? नहीं, पूरी की पूरी जगह छोड़ी and started the new question from a fresh page. अब इसने क्या किया, audit रिस्क का पूरी डेफिनेशन लिखी कि हम audit क्यों करते हैं, ओपिनियन देने के लिए। अगर गलत ओपिनियन देंगे तो audit रिस्क है, वो बात यहां लिख दी। फिर audit रिस्क के अंदर क्या आता है, रिस्क ऑफ मटेरियल मिसस्टेटमेंट, जिसके अंदर आता है inherent risk, control risk, detection risk. यहां मुझे लगता है थोड़ी बहुत एक्स्ट्रा चीजें लिख दी। अब audit रिस्क में क्या नहीं आता कि जो ऑडिटर की वो रिस्क है कि वो ओपिनियन गलत है जबकि मटेरियल मिसस्टेटमेंट नहीं थी, या उसकी जो बिजनेस रिस्क है वो नहीं आती। तो देखो यहां दो नंबर मिल गए। तो अगर आप अब यहां पे देखो तो चार में से तीन नंबर मिले हैं। अब अगर हम सजेस्टेड आंसर देखें तो यहां पे audit रिस्क देना था, इसका एग्जाम्पल देना था, जिसका मुझे लगता है यहाँ पे एक नंबर कट गया, कोई दिक्कत की बात नहीं है। What is not included in audit risk, ये दो पार्ट्स इन्होंने सही से कवर कर लिए। Is this point clear? Yes sir. अब आ जाओ क्वेश्चन नंबर टू सी पे।
तुसी आ जाओ क्वेश्चन तुसी पे आ जाओ सर, आ गए सर, आ गए, आ गए, आ, आ गया, आ गया। Auditor has to exercise professional judgement in determining materiality. अब मटेरियलिटी के अपने को बेंचमार्क निकालना पड़ता है। बेंचमार्क वाले आई होप आपको पांचों पॉइंट्स याद रहेंगे। सर क्या थे? पहले तो ऐसे 320 आ जाएगा, materiality in planning and performing and audit. फिर हमारे बेंचमार्क के वो पांच पॉइंट आते हैं रिलायंस के फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स, यानी elements of financial statements. Reliance में हमारा फोकस किस पे रहता है? मुकेश अंबानी पे। So items on which the users attention tends to be focused upon. अब अंबानी जी की लाइफ साइकिल पे दिक्कत आ गई थी, ठीक है, तो ownership structure and life cycle of the entity, where the entity is in its life cycle, ठीक है, ओनरशिप स्ट्रक्चर आ गया क्योंकि वो ओनर है। और लास्ट में आ जाता है वोलेटिलिटी ऑफ द बेंचमार्क, ठीक है। तो ये अपने को पॉइंट्स वगैरह लिखने होते हैं। तो अगर आप देखोगे तो इन्होंने भी यही पॉइंट्स लिखे, इन्होंने लगभग चार पॉइंट्स लिखे और चारों पॉइंट्स के साथ ये मोटा माटी एग्जाम्पल दिए। अब देखते हैं बच्चे ने क्या किया। अब बच्चे ने क्या किया, सबसे पहले तो बेंचमार्क की इन्होंने डेफिनेशन दी, जबकि मांगी नहीं थी, स्टिल she gave. तो यहां पे आपने क्या किया, एग्जामिनर का दिल जीत लिया। अब जब आपने दिल जीत लिया तो आपने एलिमेंट्स दिए, क्या आपने एग्जाम्पल दिए? हाँ सर। क्या आपने यहाँ पे आइटम्स के भी एग्जाम्पल दिए? दिए sir. Nature of the entity where in its life cycle, इन्होंने पूरा पॉइंट लिखा और at the end of the day relative volatility भी लिखा, ये भी लिखा। तो कितने नंबर मिलने चाहिए थे? चार में से चार मिलने चाहिए थे, बट ये क्वेश्चन ही तीन नंबर का था तो चार में से चार कैसे मिलेंगे? तो तीन में से तीन मिल गए। But I still feel she wrote something extra. तो यहाँ पे आप एक की टेक अवे मेरे से ले सकते हो, इतना ज्यादा लिख के आने की जरूरत नहीं है। अगर आप यहाँ पे चार पॉइंट्स भी लिखो पांच में से तो I think that should be more than enough. यहाँ पे देखो ऐसे 320 नहीं लिखा। अब सर आप एक रीजन बता सकते हो क्यों नहीं लिखा? मैं चलो आपको एक की टेक अवे दे देता हूं। अगर क्वेश्चन चार या उससे ज्यादा का है, अगर चोर क्वेश्चन चोर कह रहा हूं, अच्छा क्वेश्चन चार या उससे ज्यादा नंबर का है तो ऐसे लिख के आना। अगर आपको लगता है यार तीन नंबर या दो नंबर का क्वेश्चन है, दो नंबर का तो होता नहीं, तीन नंबर का क्वेश्चन है तो नहीं भी लिखोगे ऐसे तो चल जाएगा, बिकॉज तीन नंबर में तीन पॉइंट लिख दे, उससे उसी से आप दिल जीत लेते हो। समझ गए? समझ गए सर। अब इसके बाद आता है two D, two D, two D, two D, three D के जमाने में टू डी वाला क्वेश्चन देखो क्या कहता है। आ जाओ आ जाओ आ जाओ। Audit in an automated environment में बताओ डेटा एनालिटिक्स को कैसे यूज कर सकते हैं testing the records and data residing in the spreadsheets और ये सब बताओ। तो ठीक है, ये आपके पास क्वेश्चन आया तो इसमें आपने इन्होंने बता दिया कि हम इससे चेक कर सकते हैं completeness, selection of sampling, recomputation, reperformance. तो हम रे रे करके ना ये वाला आंसर पूरा याद करते थे। तो यहाँ पे अराउंड छह सात पॉइंट रहते हैं। प्लस ये क्वेश्चन तीन नंबर का था, तो ऐसे केस में मैं आपको सजेस्ट करूंगा आप छह पॉइंट भी लिखोगे, that should be more than enough, क्योंकि हमको नहीं पता मार्किंग स्कीम में इसका एक नंबर है या आधा नंबर है, ठीक है। तो बेटर है to be on the safer side, अगर आप सिक्स पॉइंट्स भी लिखते हो you are in a good position to get the required marks. Is this point clear? Yes sir. Plus आप एक चीज और देखो, लिखने का लहजा, पहले डेटा एनालिटिक्स की इन्होंने डेफिनेशन दी, ठीक है, फिर इन्होंने बताया कैसे कैसे यूज कर सकते हैं और हर पॉइंट के बीच में लाइन छोड़ी है, तो प्लीज वहां पे जाके ना कंजूसी मत करना, अपने पेपर को जितना हो सके नीट रखना ताकि एग्जामिनर भी खुशी खुशी बढ़िया नंबर देता हुआ चले। Is this point clear? Yes sir. अब आ जाओ, यहाँ पे इन्होंने पेज फिर खाली छोड़ दिया अपने लिए। अब आता है क्वेश्चन फोर ए, तो क्वेश्चन नंबर इनका टू हो गया और क्वेश्चन नंबर, क्वेश्चन नंबर टू ही हुआ अभी तक, ठीक है। और टू में इन्होंने कितना नंबर बटोर लिए, चौदह में से तेरह नंबर बटोर लिए। अब आ जाओ क्वेश्चन नंबर फोर पे, देखते हैं फोर से हम क्या सीख सकते हैं। सर हर क्वेश्चन कुछ सिखाएगा, मैं बता रहा हूं ना आपको। CAD has been appointed as the auditor of LMP Limited. Before developing the audit plan, she wants to get an understanding and knowledge of the client's business, including the FRF. तो यहाँ पे आपने स्टैंडर्ड ऑन ऑडिटिंग के हिसाब से बताना है हम नॉलेज में क्या लेते हैं। कपड़े खरीदने जाते हो तो किसकी नॉलेज लेते हो? फैब्रिक की। बिजनेस का audit करोगे तो किसकी नॉलेज लेंगे? फैब्रिन की। तो वही फैब्रिन वाले पॉइंट्स आपने यहाँ लिखने होते हैं। तीन सौ पंद्रह आ गया। सर फैब्रिन का क्या मतलब होता है? Financial performance. A for accounting policy का selection and application of accounting policy, number ले गई लड़की। उसके बाद sir B for business risk की हमारी कुछ तमन्नाएं, उन तमन्नाओं को अचीव करने से कौन सी बिजनेस रिस्क रोकती है। आर आई से क्या था? Relevant industry regulatory and other external factors. अब देखो बच्ची कितनी अच्छी, इन्होंने सिर्फ हेडिंग नहीं दी, नीचे वाले दो तीन पॉइंट्स भी लिख के आई हैं। Very very good. एंड साथ ही साथ nature of the entities business, यानी आप उसके ऑपरेशंस बताओगे, उसमें किसने पैसा लगाया, इसने किसमें पैसा लगाया, ये वाली बात भी आपने यहाँ पे करके चलनी होती है। कितने नंबर मिले? चार में से चार। अब मुझे फिर से बताओ, क्या इन्होंने पॉइंट्स के बीच में गैप छोड़ा? सर छोड़ा। क्या इन्होंने पॉइंट्स पूरी शिद्दत से लिखे? लिखे। क्वेश्चन कितने नंबर का था? चार नंबर का। क्या इन्होंने स्टैंडर्ड्स ऑन ऑडिटिंग की भी रेफरेंस दी? हाँ। तो पहले आंसर लिखने से पहले इन्होंने क्या बनाई? भूमिका बनाई। पहले भूमिका बनाई और फिर भूमिका के बाद पॉइंट्स लिखे। आपको दो पेज तीन पेज भरने की जरूरत नहीं है, बट जो कंटेंट आप लिखो वो रेलिवेंट कंटेंट लिखो, पक्का पक्का नंबर मिलते ही मिलते हैं। समझ गए सर? अब आ जाओ क्वेश्चन फोर बी पे। ABC Limited is a public company. It has availed various loans and cash credit facilities from the institution. इसने डिफॉल्ट कर दिया in the repayment of borrowing, तो जल्दी से बताओ रिपोर्टिंग रिक्वायरमेंट क्या होगी। मैंने कहा जब मैं लोन देता हूं तो क्लॉज थ्री आता है, जब मैं लोन लेता हूं तो क्लॉज नाइन आता है, थ्री का स्क्वायर हो जाता है। अब अगर मैंने कोई डिफॉल्ट किया है तो सिंपल सी बात है, मुझे एक टेबल बना के आनी होती है। अब देखो क्या करा है आईसीआई ने सजेस्टेड में। अब देखो आईसीआई ने क्या किया सजेस्टेड में, सर इसने भी टेबल बनाई, इसने भी कहा नेचर ऑफ द बोरोइंग लिखेंगे, नेम ऑफ द लेंडर लिखेंगे, फिर बताएंगे क्या ये लेंडर कोई बैंक या पब्लिक फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन तो नहीं है, वो आता है ना बैंक, फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन और गवर्नमेंट, ठीक है। फिर आपकी जो अमाउंट थी which has not been paid, क्या वो अमाउंट प्रिंसिपल की थी या इंटरेस्ट की थी, कितने टाइम से ये काम चल रहा है, और रिमार्क्स इफ एनी अगर आपने देने हैं। साथ ही साथ अगर आप यहां से देखो इन्होंने पूरा क्लॉज मेंशन किया है, सिर्फ ये डिफॉल्ट वाला पार्ट नहीं, इन्होंने ये भी मेंशन किया कि क्या कंपनी को विलफुल डिफॉल्टर बोला गया, प्लस डिफॉल्ट क्यों हुआ होगा, इन्होंने मिस यूटिलाइजेशन ऑफ फंड्स करी, यानी शॉर्ट टर्म को लॉन्ग टर्म के लिए यूज किया, ठीक है, या फिर उस पर्पस के लिए यूज नहीं किया जिसके लिए करना था। तो अब देखते हैं बच्चे ने क्या किया। बच्चे ने ए पॉइंट लिखा, क्लॉज नंबर लिखा या नहीं लिखा? लिखा, क्योंकि सारे क्लॉज नंबर्स अपन क्लास में याद करते हैं। क्लॉज 9 पैरा 3 कारो 2020, दिल जीत लिया। इसके बाद इन्होंने ए पॉइंट भी लिखा, बी भी लिखा, सी भी लिखा, डी भी लिखा और ई और एफ भी लिखे। सर ई और एफ कौन से थे? ये हमें काम कर, हेल्प करते थे ऐसे जेवी। ऐसे जेवी मतलब सब्सिडरी एसोसिएट जॉइंट वेंचर वाले पॉइंट्स। ये वाले पॉइंट्स भी बच्चा लिख के आया। मुझे बताओ एग्जामिनर कैसे नंबर नहीं देगा? सर इसमें तो उसने थोड़ा टाइम लगा दिया, अगर थोड़ा टाइम लगाने से 6 महीने बचते हैं, क्या ये फेयर डील है? हाँ सर, मिल गए 4 में से 4। फिर भी मैं आपको कहूंगा थोड़ा सा अपने आप को अब समझदार बनाना कि भाई हाँ, 4 पॉइंट जो मेन मेन थे उन्होंने लिख दिए सजेस्टेड में। अब इसके बाद जो 2 पॉइंट है, बच्चे, बच्चे की गलती नहीं है, वो कैसे डिसाइड करेगी आईसीआई क्या पकड़ेगा। तो बेस्ट है कि आप पूरा का पूरा क्लॉज ही लिख के आओ। कमिटमेंट डन, डन सर। तो कारो का आपको देखो आंसर लिखने का लहजा आ गया। This is your key take away, समझ गए सर। इसके बाद हमने डिस्कस किया था एक point reliability of data S A 520। देखो कितने नंबर का क्वेश्चन है, कितने नंबर का क्वेश्चन आया, 3 नंबर का। जल्दी से बताओ क्या क्या फैक्टर्स हैं ये चेक करने के लिए कि डेटा रिलायबल है कि नहीं। जितना मुझे याद है आईसीआई ने सेम क्वेश्चन आपकी रिसेंट किसी आरटीपी में पूछा था और उसी क्वेश्चन को पेपर में रिपीट किया। सर रिलायबिलिटी ऑफ डेटा किस पे डिपेंड करेगी? हमारे सबसे पहले आंसर आता है सोर्स पे। जो सोर्स है उस पे देखो, अगर सोर्स इंटरनल है तो उसके कंट्रोल्स देखो, जो एक्सटर्नल डेटा है क्या वो रिलायबल होता है? मैंने कहा हाँ वो भी रिलायबल होता है। अगर हम किसी एक्सटर्नल सोर्स से लेते हैं तो वो रिलायबल होता है। इंटरनल वाले पे हमको कंट्रोल्स देखने होते हैं। कंट्रोल्स के साथ साथ मैं बोलता था कौन के साथ साथ कॉम भी देखो, यानी हमको कंपेरेबिलिटी देखनी है। तो यही 3-4 फैक्टर्स वगैरह हम देख के चलते थे। तो देखो इन्होंने क्या है, यही पॉइंट्स उठाए हैं। हाँ सर, सबसे पहले सोर्स आएगा, सोर्स के ऊपर हमें कंट्रोल्स देखने हैं, फिर हमें कंपेरेबिलिटी देखनी है, एंड साथ साथ एक आ जाता है point nature and relevance of information. अच्छा मैं कहता था रेल के साथ रेल जरूर देख लेना, यानी रिलायबिलिटी के साथ रेलिवेंस हम देख के चलेंगे। अब देखते हैं बच्चे ने क्या किया, धूम मचा दी, ठीक है, धूम मचा दी। कंट्रोल्स वाला पॉइंट आ गया, कंपेरेबिलिटी आ गया, सोर्स आ गया, नेचर एंड रेलिवेंस हो गया, प्लस जो एग्जाम्पल्स नोट्स में दे रखे हैं वो एग्जाम्पल है जो स्टडी मटेरियल में दे रखे हैं, ठीक है, वो एग्जाम्पल्स भी लिखे हैं सिर्फ 3 नंबर में। क्या आईसीआई ने एग्जाम्पल मांगे थे? भाई साहब आईसीआई ने भी देख लो सजेस्टेड में एग्जाम्पल दे रखे हैं। तो कई बच्चे मुझसे पूछते हो ना तुम, सर वो एग्जाम्पल करने हैं, हाँ लॉजिकली बस उनको ध्यान रखो, अपने आप आप अपनी लैंग्वेज में लिख सकते हो, ठीक है। जैसे एग्जांपल देखते हैं, information may be more reliable when it is obtained from independent sources outside the entity. देखिए इसने कैसे लिखा है, information is likely to be more reliable when it is obtained from independent sources outside the entity. Match कर गया भाई साहब, ऐसा लग रहा है ना सजेस्टेड आंसर इसके हाथ में था। फिर उसके बाद broad industry data need to be supplemented to be comparable to that of the entity that produces and sells specialized products. ये देखते हैं पूरा मैच कर रहे हैं क्या। Broad industry data may need to be supplemented to become comparable to that of the entity who produces and sells specialized products. धूम मचा दी, ठीक है, धूम मचा दी। मैं फ्रेंकली बताऊं, अगर आप सिर्फ कंपेरेबिलिटी भी लिख के आओगे ना और आप इतना लिख दोगे ना that industry data needs to be comparable to that of the entity, number मिल जाने चाहिए, ठीक है। इतना एग्जैक्ट लिखने की जरूरत नहीं है, इट्स ह्यूमनली इम्पॉसिबल। तभी 85 आए हैं। समझ आ रहा है? समझ गए सर। यहाँ पे रेलिवेंस एंड में हमको बजट्स वाली चीज देखने की, क्या बजट जो है वो सिर्फ नाम के बजट्स हैं या अचीव भी हो सकते हैं। तो इसमें क्या लिखा है, budgets have been developed as results to be achieved rather than results to be expected rather than goals to be achieved, ठीक है। तो आपको सिर्फ एक्सपेक्टेशन नहीं देखनी, ये भी देखना है कि वो अचीव हो सकते हैं या नहीं। तो इट्स अमेजिंग, मतलब the way she has written the answer, get inspired, ठीक है, समझ गए सर। अब आ जाओ फोर्थ के डी पार्ट पे, जल्दी से बताओ सर फोर्थ का डी पार्ट क्या था। वैसे तो मैं देख के पता चल गया, थ्री गाइडिंग फैक्टर्स तीन नंबर पे उन्होंने बोली दिया। ये बताओ सिग्निफिकेंट रिस्क क्या होती है, तो complex fraud. Sir complex fraud का क्या मतलब था, complexity of the transaction, fraud, related party outside normal course of business, unusual nature and significant developments. क्या इन्होंने सारे पॉइंट्स लिख दिए? देखो नालायक, सारे के सारे पॉइंट। बताओ बच्चे, सर 85 मार्क्स के बाद भी आप नालायक बोल रहे हो। अब यहाँ पे ना अंडरलाइन करना चाहिए, मुझे ऐसा लगता है अंडरलाइन करना चाहिए था, बट इसने अंडरलाइन नहीं किया। But again gapping and spacing छोड़िए, एग्जामिनर का दिल ये ऑलरेडी जीत चुकी है, तो एग्जामिनर भी फ्लो में नंबर दिए जा रहा है। तो it's great, she has again written 5 point, जबकि क्वेश्चन में 3 पॉइंट्स मांगे थे। पेज छोड़ दिया, इनको मजा आ रहा था पेज छोड़ने में, ठीक है। अब यहाँ पे इनका ये वाला क्वेश्चन भी हो गया, तो इसमें तो मुझे नहीं लगता कोई नंबर कटे, eight plus three eleven, fourteen marks तो इनको पूरे के पूरे मिल ही गए, ठीक है सर। अब आ जाओ फाइव ए पे। फाइव ए क्या किया इन्होंने, बस थोड़ी सी देर और, बस थोड़ी सी देर और, और ये काम अपना निपट जाएगा। देखो क्या कहता है, S limited a large textile company भाड़ में जाए। From your primary <laughs> observation you feel there is a material uncertainty. How will you deal in the report? What will be your opinion if the disclosures are already made? अगर ऑलरेडी मेड है तो अपन मुर्ग पैरा डालते हैं तो उसकी बात लिखेंगे, अगर नहीं है तो आप क्वालिफाइड और एडवर्स ओपिनियन देके चलोगे। तो ये कहता है अगर एडिक्वेट डिस्क्लोजर्स है तो material uncertainty related to fraud कहां से आ गया भाई साहब, गोइंग कंसर्न आना चाहिए था ना, ये क्या लिख दिया, बट ठीक है, एग्जामिनर खुश हो चुका है। Draw the users attention to the notes in the financial statement that disclose the matter, और साथ साथ बोलो हमारा ओपिनियन इस चीज को लेके मॉडिफाइड नहीं है, अंडरलाइन करना चाहिए था, क्या किया इसने। फिर उसके साथ साथ सर एक चीज और आएगी, अगर एडिक्वेट डिस्क्लोजर नहीं है तो क्वालिफाइड और क्वालिफाइड और।
एडवर्स आना चाहिए, क्या कर रखा है ये, क्वालिफाइड और एडवर्स ऑफ ओपिनियन आना चाहिए। एंड फिर जो आपका बेसिस है उसमें आप लिखोगे कि मटेरियल अनसर्टेनिटी तो थी बट डिस्क्लोजर नहीं दिए। तो यहाँ पे कितने नंबर का क्वेश्चन था ये देखना चाहिए क्योंकि नंबर कटने चाहिए। हाँ, 4 में से 3 नंबर मिले तो मेरे को लगता है मोटा माटी एग्जामिनर ने फिर उस हिसाब से काट लिया, ठीक है, उसने क्रॉस यहाँ लगा दिया जबकि नीचे लगाना चाहिए था, तो इट्स फाइन, ठीक है, एक नंबर एक्स्ट्रा मिला। चलो सर अब आ जाओ फाइव बी पे। फाइव बी पे हम आ गए आपके साथ। फाइव बी में इनके पास ऑप्शन था, तो देखते हैं ऑप्शन कौन सा निभाया इन्होंने। इन्होंने पकड़ा ऑप्शन 143.12 का, ठीक है, देखते हैं 143.12 का क्या कहता है। ये कहता है पचहत्तर लाख का है and the same is found कि अकाउंट्स मैनेजर ने फेक इनवॉइसेस भी डाले 25 लाख के in the name of bogus creditor, ठीक है। कहता है 75 लाख के क्रेडिटर हैं to various creditor, on verifying it was found कि आपने फेक इनवॉइसेस 75 लाख के डाले, तो क्या इसकी कोई बोर्ड रिपोर्ट में डिस्क्लोजर होगी? तो हाँ, आपको इसका नाप बताना पड़ता है। सर नाप का क्या मतलब होता है? फ्रॉड का नाप, जैसे आप लेडीज टेलर को, लेडीज क्या नाम मतलब जो टेलर होता है उसको नाप देते हो ना, हाँ, तो जो नाप होता है उसको नाप में क्या आता है, nature of the fraud, amount of the fraud, parties involve. यही बात इन्होंने लिखनी होती है, नेचर, अमाउंट ऑफ पार्टीज। देखो इसी के 2 नंबर मिल गए नाप बताते ही। 143.12 से आपने अगेन दिल जीत लिया कि अगर फ्रॉड लेस देन 1 करोड़ है तो उसे बोर्ड को बताओ। फिर बोर्ड भी 4 चीजें डिस्क्लोज करता है, nature, amount and parties. Parties तब अगर कोई करेक्टिव एक्शन नहीं लिया गया, वरना करेक्टिव एक्शन लेंगे तो यहाँ पे मिलने ही थे, पता है 4 में से 4 नंबर मिलने थे, you can't do much about it. Sir अगला सवाल देखो, एलूसिडेट मतलब write the circumstances in which the modification to the opinion is required, also state the factors for making the decision कि कौन सा मॉडिफाइड ओपिनियन देना है। वेरी वेरी इजी क्वेश्चन, 3 में से 3 इसमें आ गए होंगे, मुझे नहीं लगता इसमें कोई झंझट बनता है, ठीक है। आ, कहाँ हो, कहाँ हो, कहाँ हो, यहाँ तो ये फाइव डी पे आ गए, फाइव डी से पहले फाइव सी कहाँ है, फाइव सी चलो यहां से कर लेते हैं। कह रहे हैं मॉडिफाई तब करेंगे जब financial statements are not free from material misstatements. आपने बेस्ड ऑन एविडेंस कंक्लूड किया या आपको एविडेंस नहीं मिला कि वो फ्री फ्रॉम मटेरियल मिसस्टेटमेंट है कि नहीं, तो आप ये किसके बेसिस पे देखते हो सर? आप देखते हो regarding the materiality and pervasiveness. तो ये कह रहे हैं nature of the matter giving rise to modification, इसमें हमको ये देखना है कि अगर it in the case of inability to obtain sufficient and appropriate evidence may be materially misstated, and साथ ही साथ आप परवेसिवनेस वगैरह देख के चलते हो। तो ये दो चीजें हम देखते हैं, मटेरियलिटी एंड परवेसिवनेस, इसके बेस पे डिसाइड करते हैं। अब आ जाओ सर अगला सवाल, इसमें क्या दे रखा है, वो चलते चलते डी पॉइंट का question, management is often in the best position to perpetrate fraud. As an auditor, you are suspecting existence or suspicion of fraud from the management. Give any 3 example of others within the entity to whom direct inquiries can be made. अब ये जो सवाल है ना, this is a conceptual question. Sir मतलब अगर हम मैनेजमेंट से सवाल नहीं कर सकते फ्रॉड को लेके, तो फ्रॉड का सवाल किससे पूछ सकते हैं? आप मैन एम्प्लॉय से पूछ सकते हो कि तुमको किसी फ्रॉड के बारे में पता है, आप इंटरनल ऑडिटर से पूछ सकते हो कि आपको किसी फ्रॉड के बारे में पता है, आप मैनेजमेंट से भी पूछ सकते हो कि कोई फ्रॉड वगैरह के बारे में पता है कि नहीं, ठीक है। तो मैनेजमेंट से तो नहीं पूछ सकते कि वो अदर्स में नहीं आएगा। तो यही पॉइंट्स आपको कहीं ना कहीं इसमें लिखने थे। तो देखो क्या कहता है, आओ मेरे साथ। तो एक तो operating person not involve in financial reporting process, employees which are having different levels of authority, in house legal counsel, जो आपका इन हाउस लीगल काउंसिल है उससे पूछ सकते हो, या आपका जो चीफ एथिक्स ऑफिसर है या इक्विवेलेंट पर्सन। तो इस तरह का एक क्वेश्चन था, it was not a direct question, you can say from the study material और द नोट्स। एंड बच्चे ने देखते हैं क्या किया इस क्वेश्चन में, ये देखने वाली चीज होगी। तो इन्होंने जो इंक्वायरीज वाला पार्ट उठाया ना, जितना मुझे समझ आ रहा है इन्होंने उठाया इंक्वायरीज वाला पार्ट, पता है कहां से? हम ना एक चैप्टर नंबर 4 पढ़ते हैं, ठीक है, उसके साथ एक audit प्रोसीजर्स वाला पार्ट आता है जिसमें मैं बोलता हूं हम इंक्वायरीज करेंगे विद मिस्टर टाई, ठीक है, मार्केटिंग पर्सोनल की बात होती है, टीसीडब्ल्यूजी की बात होती है, I for in house legal counsel. तो इनका ना in house legal counsel match हो गया तो एक नंबर मिल गया। तो सर इससे हमने क्या सीखा, अगर कोई ऐसा क्वेश्चन आए जो आपको ना आता हो, ठीक है, यू हैव गॉन अनप्रिपेयर्ड, तो just think of the best possible answer that you can write there, write it and forget it. एक नंबर भी बहुत होता है 3 में से, ठीक है, तो दैट्स कॉल्ड बाजी जीत की। अब आता है सर क्वेश्चन 6A, देखते हैं 6A में क्या है। ATM Anjali Tarak Mehta limited is a public company with a paid up share capital of 12 crore. Company has made a turnover of 105 crore. The outstanding loan was 32 crore. Whether it is required to constitute a audit committee or not. तो जल्दी से बताओ audit कमेटी की लिमिट्स क्या होती है सर? पेड अप शेयर कैपिटल की लिमिट होती है 10 करोड़ की, ठीक है, तो वो तो इन्होंने पार कर दी, 12 करोड़ हो गई है। टर्नओवर की लिमिट क्या होती है सर? 100 करोड़ की, इन्होंने 105 करोड़ हो गई है। लोन्स, डिबेंचर्स एंड डिपॉजिट्स की लिमिट क्या होती है? 50 करोड़, वो इन्होंने पार नहीं करी। तो अकॉर्डिंगली audit कमेटी इनको बनानी चाहिए। तो एक बार आ जाओ जल्दी से देखते हैं क्या क्या प्रोविजंस है। सेक्शन नंबर आपका 177 होता है audit कमेटी का। In addition to listed public companies, pub, list public companies को भी बनानी होती है, ठीक है। तो पब्लिक कंपनीज की इन्होंने paid up share capital 10 crore और मोर, 100 करोड़ और मोर, और ये लोन्स, डिबेंचर्स, ड्रॉइंग्स। अकॉर्डिंगली क्योंकि इसकी पेड अप शेयर कैपिटल 12 करोड़ है और टर्नओवर 105 करोड़ है, तो इसको audit कमेटी बनानी चाहिए। बस इतनी सी बात लिखने के लिए कितना नंबर देता है आईसीएआई? हम्म, 4 नंबर, भाई साहब फ्री के नंबर। अब इसके बाद सर आ जाता है nature and scope of the audit in case of CNAG। तो आपको बेसिकली क्या देखना था, SK and company chartered accountant has been appointed. अच्छा मैंने सर्टिफाइड कॉपी एनालिसिस तो देख लो सर, सेक्शन नंबर लिखा कि नहीं लिखा? लिखा सर। तो सेक्शन नंबर आपको कंपनी audit में याद रखने, अपन ने क्लास में कर रखे, तो need not worry about it. साथ ही साथ आपका यहाँ पे पब्लिक प्राइवेट पब्लिक कंपनी वाले प्रोविजंस इन्होंने लिखे, तो इसके 3 नंबर मिल गए एंड कंक्लूजन का 1 नंबर मिल गया कि it is required to constitute the audit committee. So just keep it as simple and specific as you can. अब आ जाओ सर 6B पे। It was a question about the performance audit. अब परफॉर्मेंस audit में 3 चीजें आती है, एफिशिएंसी, इकोनॉमी, इफेक्टिवनेस। वही एफिशिएंसी, इकोनॉमी, इफेक्टिवनेस की आपने डेफिनेशंस लिखनी थी। That's all you were required to write and 4 marks, done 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 done. कई बच्चे बोलते हैं सर स्पेशल audit क्या हम पूरा करके जाए? देखो क्लास में जितना मैंने आपको सेलेक्टिवली पढ़ाया that I think that is more than enough, उससे ज्यादा 1.5 डेज में कवर भी नहीं कर पाओगे, बस उतना करो, that is ultra ultra enough for your exam. And उसको ना लास्ट में क्या करो, ये एक ऐसा टॉपिक है, ये और चैप्टर 9 का जो सिलेक्टिव पोर्शन करा है, इन दोनों को आप लास्ट में करो, पहले बाकी चीजें आसान वाली निपटा लो, फिर इनको आप आखिरी में करके चलना।
Got it, got it sir. अब आते हैं सर पॉइंट नंबर सी, ये कहता है मीनिंग ऑफ ड्राइंग पावर बताओ, ये बताओ how it differs from the sanction limit, plus आप क्या-क्या चीजों को ध्यान में रखोगे ड्राइंग पावर निकालते वक्त। तीन नंबर का क्वेश्चन है, ड्राइंग पावर क्या होती है सर? कैश क्रेडिट फैसिलिटी जो बैंक ड्रॉ करता है for working capital purpose. How it differs from the sanction limit, sanction limit is the overall limit, drawing power is calculated for working capital purpose. तो यही बेसिक बेसिक बातें आपने यहाँ पे लिखनी थी, तीन पॉइंट्स आपके ये हो जाएंगे। सर क्या ये क्या है? कैश क्रेडिट फैसिलिटी है, ठीक है, जो आपको कौन दे रहे हैं? बैंक्स और फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन, वर्किंग कैपिटल के लिए मिलती है। जो सैंक्शन लिमिट है वो टोटल एक्सपोजर है, ठीक है। ड्राइंग पावर क्या है? That is nothing but primary security less margin, वो अपने कैलकुलेशन में देख रखा है। फिर आती है बात computation of drawing power as per the extant guidelines agreed with the statutory auditor, special consideration should be given to the sundry creditors, क्योंकि आपने उसको रिड्यूस करके चलना होता है। तो देखते क्या किया इन्होंने। अगेन यहाँ पे मीनिंग ऑफ ड्राइंग पावर एकदम शानदार तरीके से लिखा कि it is related to the cash credit facilities availed from the bank, it is the limit up to which you can withdraw from for the working capital purpose. क्या ये डिफरेंट है? हाँ, क्योंकि सैंक्शन लिमिट क्या है? It is the total exposure. और यहाँ पे ड्राइंग पावर इन्होंने बोला सैंक्शन लिमिट, यहाँ पे वर्ड गलत लिख दिया, सैंक्शन लिमिट की जगह होना चाहिए था security, security less margin on a particular date. अब आता है सर कंसिडरेशन, कंसिडरेशन में इन्होंने बिल्कुल सही बात बोली, it should be all the account should be kept within drawing power, accounts with the exposure more than drawing power should be brought to the notice. यहां मुझे लगता है नंबर कट गए होंगे। कंप्यूटेशन ऑफ ड्राइंग पावर बिल्कुल सही लिखा, as per the guidelines of board of director agreed with the statutory auditor. कितने नंबर का सवाल था सर ये? ये वाला सवाल था आपका, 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 इधर से आओ ना, कहां से देख रहे हो सर, भांपी क्या आए हो क्या? <laughs> मैंने कहा नहीं, तीन नंबर का सवाल था, तो तीन नंबर के हिसाब से एग्जामिनर ने देखा भाई बहुत कुछ लिख रखा है, इंप्रेशन अच्छा बना रखा है, तो फुल में से फुल दे ही दो, दे दिए सर। अब आ जाओ करेक्ट इनकरेक्ट। अब कई बच्चे बोलते हैं सर करेक्ट इनकरेक्ट ना बड़ा स्कोरिंग होता है, बच्चे ने लास्ट में किया, क्यों? क्योंकि ये क्वेश्चन करेक्ट इनकरेक्ट का नहीं होता, ये एस्ट्रोलॉजी का होता है, यानी जो चीज आप सोच रहे हो वो आईसीआई से मैच होनी चाहिए। तो कभी भी करेक्ट इनकरेक्ट को सबसे पहले मत करके आना, करेक्ट इनकरेक्ट आप लास्ट में करना, तभी आपके सबसे बढ़िया चीज रहेगी। तो यहाँ पे इनका ये सवाल हो गया। इसके बाद आता है करेक्ट इनकरेक्ट, या फिर लास्ट में उस क्वेश्चन को करना जो बिल्कुल ही ना आता हो, मतलब correct incorrect should be towards the end. अब सर सबसे पहले आप देखो, सबसे पहले इन्होंने लिखा इनकरेक्ट, इसमें ना मेन मेन हम सीखते हैं इन्होंने किया क्या है। स्टार्ट किया पॉइंट नंबर ए से, तो हम भी वहीं चलते हैं, हम भी वहीं चलते हैं। Audit of public charitable trust इनको आता नहीं था तो इन्होंने यहाँ पे छोड़ दिया, बहुत अच्छा किया। जो नहीं आता उसको छोड़ो सर, सौ में से सौ तो लाने नहीं है। हाँ सर, पहले आता है point number A, documentation of overall strategy is the record of audit evidence considered necessary to properly plan the audit and assign various audit function. क्या लिख रहा है ये? ओवरऑल audit स्ट्रेटेजी एविडेंस थोड़ी होता है, इट इज द डिसीजन, हम जो डिसीजन लेते हैं वो होता है। तो देखो क्या लिखा, Documentation of audit strategy is the record of key decisions necessary to properly plan the audit and communicate the various significant matters to the engagement team. So the answer is incorrect. क्या इनको एक और एक दो नंबर मिल गए? सर मिल गए। अब सेकंड पॉइंट देखते हैं। सेकंड में इन्होंने कौन सा उठाया? डी पार्ट। तो आओ डी पार्ट देखें। As per section 142, remuneration shall also include any facility provided to him. The answer is yes. Facility भी आती है, फीस भी आती है और एक्सपेंसेस भी आते हैं। ठीक है, तो 142 सेक्शन आ जाता है, फीस भी आ जाती है, एक्सपेंसेस भी आ जाते हैं, फैसिलिटीज भी आ जाती हैं। अब यहाँ पे पूरे में से पूरे देखो नहीं मिले, मैंने कहा ना ये है आईसीएआई, पूरे नंबर नहीं देनी। Correct, remuneration includes and it does not include any remuneration paid to him for any other service. अब देखो इन्होंने ना खुद ही अपने मन से एक लाइन ऐड कर दी, अब आपको याद नहीं आई ये लाइन तो आपका एक नंबर काट लिया। तभी कह रहा हूं आखिरी में करना, दिल तोड़ती है ये वाली चीजें। अब आती है सर पॉइंट ई। देखो पॉइंट ई क्या पूछता है, appropriateness is the measure of quantity. ये देखने से पहले मैंने नयन तारा वाला जो गाना है जवान में, ओ चले या, वो क्यों नहीं देख लिया? क्या दिखा रहे हो ये मुझे? अरे यार छोटे बच्चे को ही बता दो, अप्रोप्रिएटनेस का मतलब क्वालिटी होता है, क्वांटिटी थोड़ी। कैसे कैसे सवाल पूछे, तो देखो अब ये खुद ही बता रहे हैं, appropriateness is the measure of quality, that means it depends on the relevance and reliability, sufficiency is the measure of quantity. तो पूरा आपने ना होलिस्टिक आंसर लिखना जरूरी है। Appropriateness is the measure of quality, sufficiency is the measure of quantity, इन्होंने भी ये लिखा। अब अप्रोप्रिएटनेस डिपेंड करती है रेलिवेंस और रिलायबिलिटी पे। मैं बताऊं, मोटा मोटी बच्चे ना ये चीज भूल जाते हैं, उनको ऊपर वाली बातें याद रहती है, नीचे वाली भूल जाते हैं, तो दो में से फिर एक नंबर मिलता है। But luckily she remembered it, so she got 2 out of 2, 2 2 2 2 2। अब आ जाओ सर एफ पे। अगेन आप देख सकते हो प्रेजेंटेशन पहले करेक्ट इनकरेक्ट आया, उसके बाद उसकी एक्सप्लेनेशन आई। अब सर एफ पॉइंट जो है, एफ पॉइंट एक बार फटाफट देखते हैं क्या कहता है। Analytical procedures are used in all stages of audit by the experienced auditor. The answer is yes. Planning पे भी यूज करते हैं रिस्क असेसमेंट प्रोसीजर्स के लिए, उसके बाद सब्सटेंटिव audit प्रोसीजर्स के लिए भी यूज करते हैं, एंड कंक्लूजन फॉर्म करते वक्त towards the end of the audit वहां पे भी एनालिटिकल प्रोसीजर यूज होते हैं। तो एफ कहां है sir? The answer is correct, yes it is used at all the places. Planning में भी यूज होगा, कंप्लीशन में भी यूज होगा, टेस्टिंग फेज में भी यूज होता है। मुझे लगता है इन्होंने भी करेक्ट लिखा होगा, दिल जीत लिया, शाबाश। अब आता है जी पॉइंट। जी माने जीनियस। सर जी माने जीनियस, क्वेश्चन क्या है पहले ये तो बताओ। In case of cooperative society, contribution to education fund is a charge on profits and not an appropriation. बिल्कुल सही बात है, बिल्कुल सही बात है। इस पे मैंने तवज्जो दिया था, आप एक बार भले जाके रिवीजन वीडियो भी देख लेना, वहां पे भी ये बात डिस्कस कर रखी है। क्या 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 कि ये करेक्ट है। As per the provisions it is definitely a charge, उनको एक परसेंटेज ऑफ प्रॉफिट देना पड़ता है एजुकेशन फंड को, तो it is a charge not a appropriation. मुझे लगता है आईसीए ने ना वन लाइनर दिया होगा, उससे ज्यादा इसमें कुछ ज्यादा बनता नहीं है। इन्होंने भी बात लिखी, अप्रोप्रिएट रेट पे उनको पे करना पड़ता है annually, it is a charge on profit not an appropriation. Gotcha gotcha sir. अब आता है एच पॉइंट। एच देख लेते हैं क्या था।
If a company uses integrated enterprise resource planning software, then it is considered less complex and easy to audit compared to an off-the-shelf accounting software. भाई साहब ऐसा नहीं है, ऐसा नहीं है। अगर आप इस तरह का ईआरपी वगैरह यूज कर रहे हो, सैप ओरेकल यूज कर रहे हो, तो आपको मोर कॉम्प्लेक्स माना जाएगा और इजी टू audit तो बिल्कुल भी नहीं होता, ठीक है। सो इनकरेक्ट हो जाता है, it is considered to be more complex. On the other hand off the shelf software use करोगे जो बाजार में ऑर्डिनरी मिल जाता है, तो less complex and easy to audit होता है। So it was a logical question and यहाँ पे इन्होंने बहुत सारा लिख दिया, <laughs> ठीक है, तो इन्होंने बात तो सही करी है, बट एग्जामिनर कह रहा है मैं इतना नहीं पढ़ने वाला, ठीक है, मैं नलायक हूँ, तो मेरे को जितना है उतना ही बताओ, मैं एक नंबर दूंगा और चाहूंगा, इतना ज्यादा लिखोगे तो मैं नहीं, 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 ना रे बाबा ना, छोटा छोटा लिखो, प्यारा प्यारा लिखो, ठीक है सर। अब डेप्रीसिएशन वाला देखते हैं कौन सा क्वेश्चन है, सी पार्ट। सी पार्ट क्या था? अमोर्टाइजेशन रिप्रेजेंट्स, अमोर्टाइजेशन होता है, डेप्रीसिएशन होता है, ठीक है। Amortization represent systematic allocation of the depreciable amount of an item of PPE over its useful life. तो भाई अमोर्टाइजेशन थोड़ी तो डेप्रीसिएशन होता है। तो depreciation represent systematic allocation over its useful life, whereas amortization is related to intangible assets. वो इंटेंजिबल एसेट्स होता है, इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी कहां से लिख दिया उन्होंने, नहीं क्या कर रही है, ठीक है, कहां गया वो सी वाला पार्ट, ये रहा। डेप्रीसिएशन होता है over the depreciable useful life, amortization refers for a intangible asset. वो पता नहीं इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी इनके दिमाग में कैसे आया, पर ठीक है चलेगा। अब आते हैं सर बी पार्ट इनकरेक्ट है क्या, है क्या? Communicating key audit matters is a separate opinion on individual matter, गलत। हम की audit मैटर दे रहे हैं मतलब हम separate opinion on individual matter नहीं दे रहे भाई, यही तो पॉइंट होता है। Incorrect, it is not a separate opinion on individual matter, plus आपको इसमें सेपरेट सेक्शन डालना भी की audit मैटर, तो आपका उसमें कोई सेपरेट ओपिनियन होता ही नहीं, तो इनकरेक्ट ही रहेगा आपका, इसमें कुछ भी ऑप्शन अवेलेबल नहीं है। तो इन्होंने भी बिल्कुल सही लिखा, इट इज नॉट एन, भाई साहब it is not a substitute वाला आंसर लिख दिया, बट ठीक है चलेगा, एक नंबर मिल गया। तो I think that's all about it. यहाँ इनका पेपर खत्म होता है, यहाँ मेरी वीडियो खत्म होती है। I know आप काफी पक चुके हैं आधे घंटे से, बट क्या सिखाना था मुझे, approach of solving the paper, कि आपको जो सबसे पहले आता है वो अच्छे से करो, सारे क्वेश्चंस के सारे पार्ट्स एक साथ करो, जो कीवर्ड्स हैं उनको अंडरलाइन करो, अगर क्वेश्चन चार या उससे ज्यादा नंबर का है तो स्टैंडर्ड लिख के चलना। और हमने इसमें क्या सीखा था, जो भी आपके पॉइंट्स है उसके बीच में स्पेस छोड़ के चलना। जब आप प्रिपेयर करो जहां एग्जांपल दे रखे याद रखना, क्योंकि वो एग्जांपल लिखते वक्त आपको कॉन्फिडेंस आएगा। So that's all about it. I hope you enjoyed the video. अच्छी लगे तो प्लीज लाइक करना, सब्सक्राइब जरूर कर लेना चैनल को, और जो भी आपके की टेक अवेज हैं, मेन टू के की टेक अवेज, उनको कमेंट सेक्शन में जरूर लिखना, I will read through it, ठीक है। बाकी इसी तरह लगे रहो, खुशी से पढ़ते रहो, क्योंकि खुशी से पढ़ेंगे तभी तो नवंबर 23 में रॉक करेंगे और सीए फाइनल की तरफ आगे बढ़ेंगे। Rock it, all the best.